नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की स्टूडियो में। आज बात करने वाले राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आपको क्वेश्चंस के जो सही सही जवाब आते हैं तो फटाफट आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, samvidhan के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि, कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? अनुच्छेद बासठ के तहत, अनुच्छेद बहत्तर के तहत, अनुच्छेद बावन के तहत या अनुच्छेद तिरपन के तहत? ठीक है, तो samvidhan के अनुच्छेद बावन के तहत कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। सेकंड हमारा क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अनुसार कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होंगी? बावन, बासठ, बहत्तर या तिरपन। तो अनुच्छेद तिरपन के तहत भारत की जो कार्यपालिका की जो शक्तियां हैं वो किसमें निहित होंगी? राष्ट्रपति में होंगी। अनुच्छेद बावन के तहत भारत का एक राष्ट्रपति होगा। हमारा थर्ड प्रश्न है, राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार का नाम कम से कम कितने मतदाताओं द्वारा प्रस्तावित होना चाहिए? पचास, पचपन, साठ या सौ। पचास, पचपन, साठ या सौ। तो इसका सही जवाब है पचास। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए कम से कम पचास मतदाताओं द्वारा नाम प्रस्तावित होना चाहिए एवं पचास के द्वारा अनुमोदित होना चाहिए। ठीक है, इससे मेरा एक जुड़ा हुआ एक प्रश्न है आप जो कि आपके लिए है। क्या कारण था कि जो प्रस्तावित और अनुमोदित अनुमोदित मतदाताओं की संख्या को दस दस से बढ़ाकर पचास पचास कर दिया गया? यानी ऐसा क्या कारण रहा होगा कि भाई जो प्रस्तावित और अनुमोदित जो मतदाताओं की संख्या थी पहले दस दस थी नाइनटीन नाइन्टी सेवन से पहले, उसके बाद इसको फिफ्टी फिफ्टी कर दिया गया, ऐसा क्यों? आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की आयु अधिकतम कितनी होनी चाहिए? साठ वर्ष, बासठ, अट्ठावन या कोई सीमा नहीं है। तो राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु तो होनी चाहिए पैंतीस वर्ष, लेकिन अगर हम बात करें अधिकतम उम्र की तो इसकी कोई सीमा नहीं है। ठीक है, तो कोई सीमा नहीं है। पांचवा क्वेश्चन है, भारत में एक व्यक्ति को राष्ट्रपति पद के लिए कितनी बार चुना जा सकता है? तो भारत में एक व्यक्ति को राष्ट्रपति पद के लिए कितनी बार भी चुना जा सकता है? ध्यान रखिएगा, एक बार, दो बार, कोई सीमा नहीं है साठ वर्ष की आयु तक। तो राष्ट्रपति पद के लिए चुनने के लिए आ, कोई वो नहीं है कितनी बार ही चुना जा सकता है। और अभी मतलब अब तक के जो समय में मात्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो लगभग दो बार चुने गए थे। ध्यान रखिएगा, पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो कार्यकाल राष्ट्रपति पद पर रहे थे, बाकी ऐसा कोई दूसरा राष्ट्रपति नहीं है जो लगातार दो कार्यकाल या दो कार्यकाल राष्ट्रपति पद पर बना रहा हो।
छठा प्रश्न है, भारत के एकमात्र राष्ट्रपति जिन्हें राष्ट्रपति पद के लिए दो बार चुना गया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रामनाथ कोविंद या डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन या वी वी गिरी। मैंने अभी फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे बात की, जो एकमात्र भारत के राष्ट्रपति जिन्हें दो बार राष्ट्रपति पद के लिए चुना गया वे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। हमारा सातवां प्रश्न है, भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रणाली से होता है? प्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो भारत में जो राष्ट्रपति जो पद का निर्वाचन होता है वो होता है अप्रत्यक्ष रूप से। किस रूप से होता है? ध्यान रखिएगा, अप्रत्यक्ष रूप से। हमारा आठवां प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की शपथ कौन दिलाता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा अध्यक्ष या भारत का मुख्य न्यायाधीश C J I, chief justice of India. तो इसका सही जवाब है भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति पद की शपथ दिलाता है। हमारा नवा प्रश्न है, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किन्हें सौंपता है? मुख्य न्यायाधीश को, प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को या इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को सौंपता है। ध्यान क्या किन्हें सौंपता है? उपराष्ट्रपति को सौंपता है। ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन जो कि जो एक नॉर्मल एग्जाम या अदर एग्जाम्स में पूछे गए हैं, यहाँ तक कि इनमें से कुछ ऐसे प्रश्न भी है जो यूपीएससी के एग्जाम में भी पूछे गए हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। दसवां प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाअभियोग की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में दी गई है? अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद तिरसठ या अनुच्छेद बासठ। ध्यान रखिएगा, महाअभियोग की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में दी गई है? तो यह प्रक्रिया दी गई है अनुच्छेद इकसठ में। ग्यारहवां प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाअभियोग की प्रक्रिया किस आधार पर चलाई जा सकती है? संसद द्वारा विरोध करने पर, आपातकाल लगने पर, samvidhan के अतिक्रमण के आधार पर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है वह है samvidhan के अतिक्रमण के आधार पर राष्ट्रपति पर महाअभियोग की प्रक्रिया लगाई जा सकती है। हमारा बारहवां प्रश्न है, ऐसा, ऐसे कौन से सदस्य हैं जो महाअभियोग प्रक्रिया में तो भाग लेते हैं लेकिन निर्वाचन प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है विधानसभा के सदस्य, मनोनीत सदस्य या विधान परिषद के मनोनीत सदस्य, या इनमें से कोई नहीं। यानी कि जो राष्ट्रपति पर जो महाअभियोग की प्रक्रिया लगाई जाती है उसमें आज जो निर-, आ, ऐसे कौन से सदस्य जो महाभियोग प्रक्रिया में तो भाग लेते हैं उसको हटाने में, लेकिन निर्वाचन प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं, तो इसका सही जवाब है मनोनीत सदस्य। इसका एक कारण है कि मनोनीत सदस्य इसमें भाग इसलिए नहीं लेते हैं क्योंकि मनोनीत सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा ही मनोनीत किया जाता है। ध्यान रखिएगा इस बारे में।
थर्टीन क्वेश्चन है, samvidhan के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान की गई है? samvidhan के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान की गई है? अनुच्छेद बहत्तर के तहत, अनुच्छेद तिरसठ के तहत, अनुच्छेद बासठ के तहत या अनुच्छेद बावन के तहत? ठीक है, तो इसका सही जवाब है अनुच्छेद बहत्तर के तहत samvidhan जो राष्ट्रपति को samvidhan सॉरी राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति की आ, शक्ति प्रदान की गई है। और जो आज का जो मेरा आपके लिए जो प्रश्न था वो था कि कि ऐसा क्या कारण रहा कि जो मत जो प्रस्तावित और अनुमोदित करने वालों मतदाताओं की संख्या 10-10 से बढ़ाकर 50-50 कर दी गई। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।